हेलो गाइज पिछली लेशन में हमने देखा था कि किस तरीके से आपको इसा भी प्रोजेक्ट सेव कर सकते हैं और वह भी एडिटेवल तो आज इस लेशन में हम समझेंगे कि किसी भी इमेज को अपने वेबसाइट के लिए प्रिंट के लिए कैसे सेव करेंगे तो पूरी ज इसको पकड़ता हो मौश से और यहां पर ड्रै करके इसमें यहां पर छोड़ देता हूं तो आठीकल यहां पर ओपन ऊजाता है इमेज के साइज का साइज है इसका अगर मैं में साइज की बात करो कि यह 422 x 2848 इसके हिसाब से फोटो सब में एक प्रोजेक्ट बन जाएगा अगर इसका मैं कंट्रोल अल्ट आई से इमेज साइज देखू तो यह आप देख सकते पिक्षल में बयालीस सो बहात्तरवाई अठाइस सो अड़ालीस तो अब क्या करना है तो इसमें मैं कुछ कुछ चीजे करता हूं जैसे एक लेड लेता हूं और इसके ऊपर कुछ वर्क करूंगा तो मैं वर्क इसलिए कर रहा हूं ताकि प्येज़ पीएशडी सेव हो सके ठीक है तो जैसे आप कुछ वर्क करते हैं जैसे मैं यहां पर नर्मरी में ने कल बताया था आपको यह इसके background में मैंने यह वहला color फिल कर दिया और इसको हम सेव करेंगे और यहां पर करेंगे तो यहां पर the location के लिए अगर फॉड़ोसर्ट में फाइल में जाके सेवेश करते हैं तो क्या होता को यहां पर आ गया जहांसे आप इमेज उठाएंगे वहीं पर आप उटमेटिल्स के लिए पूझे गाताप कर सकते हैं तो मैं यहां पर जो पीएसडी करता हूं पी-एस-3 के नाम से शेव करता हूं यह पी-एस-डी और यहां पर ओके जश्म मैंने यहांपर प्याइज डिसका जो ग्राउन यह डार्क-ई-लो कलर का है आप क्या करना मुझे इमेज में सेव करना है तो में कैसा सेव करेंगे इसी चीज को तो इसी पल सप्बसर क्या करना है है तो आपको फाइल में जाना है और सेंग में जाना है और सेव एजब कर सेटे और यहां पर यह यूज होता है और दूसरा पी एंजी यह यूज होता है आप यहां पर यूज कर सकते हैं और पीडियाफ के लिए अगर यूज करना है तो नॉर्मल यहां पर कर डियाफ यह रहा पीडीएफ ठीक है कोई डॉक्मेंट या पर अपने लिए आपने कुछ भी चीज भी चीजे बनाया ऐसा जो फीडियर में यहां पर सेव कर सकते हैं पीडियाफ यह यहां पर जैरा बीडियाफ का भी ऑप्सेंड एट जायतर यूज होते हैं तो मैं इसको जब्रेश कर देता हूं और यहां पर प्यस्थिर के नाम से अगर आपके पास यहां पर कोई पंगा है जैसे यहां पर किसी भी क्लाइंट को देना और उसका रिक्वाइमेंट है कि मुझे एक एंबी के अंदर ही जो है आप यहां से कि मैक्सिमिम्म वाइटी होता है 12 फोटोट आप यहां से लिख भी करेंगे तो एक करके कम होते जाएगा और आप यहां से स्क्रोल भी यहां पर बढ़ा सकते हैं यहां पर मान लिजे कि जो क्लाइंट है उसको दो से नीचे चाहिए तो यह 1.9 MB है तो ठीक है मतलब हमारे लिए ठीक है और जो फॉर्मेट का ऑप्शन है यही पर बेस्लाइन स्टेंडर्ड ही होना चाहिए और यह मैंने यहां पर अब यहां पर देखेंगे कि यह जो पीएज त्री यह जो है यह जो है पीएजडी में हो गया अब क्या करना है कि हमें अब पीएजी में भी सेव करना है तो यहां पर नॉमली यहां पर जाएंगे सेवेज और यहां पर पीएजी दोस्तों आप याद रखिए कि पीएजी और कि मैं यहां पर सेफ कर देता हूं अब देखिए यहां पर यह एक है जो है यहां पर प्रींग और यह जब बताता हो आपको जो सब्सक्राइब यह प्याइज है 1.95 MB जो प्याइज का 3.34 MB हो गया तो यह प्याइज का साथ जेपी जी के कंपरिजन में काफी ज्यादा है तो आफ की यह कंफूजन आपको हट गया होगा अब आगे बात करते हैं तो यह हमने बता दिया कि सेभेस के हिसाब से 2017 कैशिव करते हैं अब बात करते हैं दूसरा अप्टन क्या है दूसरा odsen नाफिया कि आप यहां आप से एक्सपोर कर जकते है एक्सपोर्ट में आपको भूट सारा उप्षान मिल जाता है प्शों as a export as a बहुत सारे चीज़े कर सकते हैं एस पट एज फोग गया ज्यक्ति हो गया डिया ज्या फोग क्या होता है कि अगर योज करते था तो यहां से यहां से मैं इंड्रस्ट्री में काम कर देता हूँ जो काम होते हैं तो यह जो एक्सपूर्ट होता है वेफ्साइट के लिए इसी पर होता है कि यह काफी कम में कुछ अच्छा क्वालिटी देता है जैसे यहां पर 56.6 के बी का जो यह साइज है बन गया है इसको मैं चेंज करूंगा जी पीजी में चेंज कर दिया अब इसका जो साइज है है 56.6 के जो Dé ordering में करते हैं जिसे यहां पर 1272 केեहां इसको प्योंने को यह Greek और यही यह तो हजार यहां यह होंगा यहां पर 3000 क्या हो जागा कुछ इस टैप से स्ट्रेच हो जाएगा इसलिए हम यहां पर लिंक रखते हैं ताकि अगर हम इसको विर्थ को छेड़े तो इसके हिसाब से हाइट अरेंज हो जाए ठीक है तो मैं भूल गया कि कितना साइज था आपना बट कोई दिक्रत नहीं ठीक है अब मैं इसको सेव करता हूं नौमल यहां पर सेव अब इसको लोकेशन देना कि सेव कहां पर करना है आपको कुछ इस टाप से इसका सेव का प्रोसेस है ता आप मैंने इसको सेव कर दिया इसका सेव हुआ यहां पर सेव हुआ है यह है एक्सपोर्ट यहां मैं नौर्मल यहां पर एक्सपोर्ट यानि कि एक्सपोर्ट के लिए यहां पर इसको एक्सपोर्ट किया हूं इसका जो साइज है 301 कवी का यानिकी 301 कवी का है और यह पी एंज तो आप देखिए कि कितना कम साज हो गया इसलिए इसको वेबसाइट के लिए यूज करते हैं अगर मैं यहां पर export करूंगा export as a png तो यहां पर jpg को हटा के यहां पर png कर दूँगा अब यहां पर देख सकते हैं यहां पर इसको लोड ले रहा है थोड़ा सकत यह काफ़ी ज़्यादा बड़ा इमेज इसलिए थोड़ा साथ लोड़ा ले रहा है अभी लोड ले देंगे यहां पर जो इसका साइज यहां पर कम भी कर सकते हैं यहां पर दोहजार रखने के बाद इसको मैं सेव कर देता हूं इसका साइज हो गया है 590.9 इसका मैं जो नाम है यहां और यह सेव कर दिया हूं अब यहां पर पी एंजी एट है इसका साइज है 591 की हो गया इसका साइज है 301 की हो गया विकाज यह यह पी एंजी और यह जी पीजी अब यह ट्रांस्परेंट क्यों नहीं हुआ इससे पेले से ने रखा था अब मैं कुछ आप सी करता हूं और एक्स्पोर्ट करता हूं तो यह टॉस्परेंट गस्पूर्ट हो जाएंगा योग यह कुल आफजी लिए यहां आप मैंने ट्रांस लिख दिया हूं अब समझ लेना यहां यह त्रांस्परेंट हो गया इसका जो साइज है 1.30 अब का है और यह मैंने यहां से एक्सपोर्ट से कर रहा हूं यहानि कि यह जो आप्शन एक्सपोर्ट का यहां से से एक्सपोर्ट कर रहा हूं अब मैं एक इधर से भी कर लेता हूं एक्सपोर्ट से पी एंजी में यहां से यहां तक का हो गया से से एक्सपोर्ट किया है मैंने इसको खूर्ट किया है तो आई होप कि आप सबच गये होगे एक तरीके से किसी चैब इस्दिक करना ही या फिर these करना चाहते है बहुत असान तरिकवर के लिए हों और पिर किसी प्रिंट के लिए एक्सपोर्ट करना चाहते हैं तो आप कि आप सबज गए होगे तब तक धन्वाज जाएं जाएं बार